नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम देखने वाले हैं किस तरीके से mrf share जो है, mrf share ने किस तरीके से यहाँ पे अपना टारगेट दिया है। और ये वीडियो आप हमारे चैनल पे देख सकते हो, mrf share price ये प्रभाकर सिंह वाले चैनल पे पड़ा हुआ है। आप यहाँ पे जाओ और इस वीडियो को देखो। हम थोड़ा सा इसको प्ले कर देते हैं जिससे आपको यहाँ पे थोड़ा सा क्लियर हो जाए।
मार्केट अगर इस ट्रेंड लाइन को सपोर्ट नहीं करती है, ठीक।
यहाँ पे देखो, हमने यहाँ पे दो टारगेट, तीन टारगेट यहाँ पे दिया है। हम आपको यहाँ पे दिखाते हैं। पहला टारगेट यहाँ पे जब मार्केट स्टैंड लाइन के पास था तो पहला टारगेट 84046 था, यहाँ पे चौरासी हज़ार के आसपास था पहला टारगेट। दूसरा टारगेट यहाँ पे तिरासी हज़ार के आसपास था और तीसरा टारगेट जो था हमारा वो 82 के आसपास था। तो यहाँ पे देखिए, अगर हम मार्केट को दिखाएं आपको, ठीक है, अगर हम मार्केट को यहाँ पे दिखाएं इस जगह पे, तो आप यहाँ पे देखो जो मार्केट ने क्या किया है, मार्केट ने तीनों लेवल आपको यहाँ पे प्रोवाइड कर दिया है। जो ये ट्रेंड लाइन था, ट्रेंड लाइन को सपोर्ट नहीं किया है और सपोर्ट न करने की वजह से मार्केट यहाँ पे नीचे की तरफ डाउनफॉल कर दिया है। ठीक है, मार्केट यहाँ पे नीचे की तरफ डाउनफॉल कर दिया है। तो आप यहाँ पे देखोगे किस तरीके से मार्केट यहाँ पे डाउनफॉल किया है, नो डाउट। तो आप यहाँ पे देखो, चीज़ों को आप समझो, ठीक है, किस तरीके से आप यहाँ पे एनालिसिस कर सकते हो और आप यहाँ पे प्रॉफिटेबल ट्रेडर बन सकते हो। ट्रेंड लाइन ब्रेक करते ही यहाँ पे मार्केट में सेलिंग आ गया और पहला टारगेट ये, दूसरा टारगेट ये और तीसरा टारगेट ये, तीनों टारगेट हम लोग का अचीव हो गया। और साथ में हमारा जो नीचे का टारगेट था वो भी अचीव हो गया, जो हम वीडियो में नहीं बताए थे। तो आपको अगर ये सारी चीज़ें सीखनी है, सारी चीज़ें सीखनी है, सारी चीज़ें जाननी है, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे कि आपको ये सारी इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। और यहाँ पे कहाँ आपको बाई करना है, कहाँ आपको सेल करना है, ये चीज़ें आप खुद से भी सीख सकते हो इस चैनल के माध्यम से। तो अब हम देखते हैं यहाँ पे किस तरीके से मार्केट यहाँ पे हम लोगों को टारगेट पे टारगेट दिया है और कितना टारगेट एक्स्ट्रा दे दिया है। हम उस वीडियो में बताए हैं किस तरीके से तीन टारगेट हमने दिया, तीनों के बाद यहाँ पे चौथा टारगेट, पांचवा टारगेट भी यहाँ पे दे दिया है मार्केट। नो डाउट आपको क्या करना है कि ये चीज़ें सीखती रहनी है। और यहाँ पे देखिए जो ऊपर का साइड का टारगेट था वो हम दिए थे कि जब मार्केट वापस से जब यहाँ से निकलेगा तो ये पहला टारगेट यहाँ पे दे देगा eight seven four to six. ठीक है, आप उस वीडियो को जाके वहाँ पे देख सकते हो, एट सेवन एट नाइन यहाँ पे है एट सेवन फाइव नाइन थ्री, इस जगह पे मार्केट यहाँ पे जब वापस से आएगा, इस वीडियो में पूरा हम बताए भी हैं तो आप उसको जाके देख सकते हो। नो डाउट यहाँ पे ऊपर के साइड भी टारगेट मिल चुका है। तो आने वाले समय में किस तरीके से ये काम करेगा, किस तरीके से आपको यहाँ पे और टारगेट मिलेगा, ये सारी चीज़ें हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और आपको बताएंगे।
तो सबसे पहले यहाँ पे जो हम टाइम फ्रेम कर लेते हैं, यहाँ पे वन डे टाइम फ्रेम कर लेते हैं और बाकी जितने भी ग्राफ्स हैं, ठीक है, जो भी लेवल्स थे वो हमारा पूरा हो चुका है। तो हम अब हम इसको हटा देते हैं, ठीक है, अब हम इसको हटा देते हैं, सारी चीज़ें हम यहाँ से क्लियर कर लेते हैं। अब बेसिकली देखिए यहाँ पे क्या दिख रहा है आपको, यहाँ पे देखिए आपको क्या नज़र आ रहा है। देखिए जब चीज़ों को आप देखते रहोगे, चीज़ों को आप एनालिसिस करते रहोगे तो आपको यहाँ पे सारी चीज़ें क्लियर होती चली जाएंगी। नो डाउट आपको यहाँ पे एक डब्लू पैटर्न यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है, इस तरीके से डब्लू पैटर्न यहाँ पे देखने को मिल रहा है। यहाँ पे आप देखो तो डब्लू पैटर्न में अभी ये जो लेवल है, ठीक है, ये जो लेवल है ये अभी पूरा नहीं हुआ है, ठीक है, नो डाउट ये अभी पूरा नहीं हुआ है। आप मार्केट इसको धीरे से पूरा कर देगा। यहाँ पे इतना जो है गैप अभी बचा हुआ है तो ये मार्केट कुछ दिनों में पूरा कर देगा। नो डाउट यहाँ पे एक एक कैंडल जो डे का बन रहा है, यहाँ पे लगातार चार से पाँच दिन यहाँ पे ग्रीन कैंडल यहाँ बना है, ठीक है। यहाँ पे मार्केट क्लोज करने की कोशिश किया था पर यहाँ पे सेलिंग आ गई थोड़ी सी, उसके बाद मार्केट यहाँ पे थोड़ा सा डाउनफॉल करने के बाद फिर ये अपने लेवल पे ये आ चुका है। अब यहाँ पे थोड़ा सा पॉइंट और बचा हुआ है जिससे कि ये अपना जो डब्लू पैटर्न है ये कंप्लीट कर देगा। यहाँ पे डब्लू पैटर्न यहाँ पे कंप्लीट कर देगा नो डाउट। उसके बाद यहाँ पे थोड़ा सा हॉल्ट करेगा इस जगह पे, हॉल्ट करने के बाद ही मार्केट यहाँ से ऊपर या फिर कहीं और जाएगा। ये सारी चीज़ें हम बताएंगे, ठीक है, ये सारी चीज़ें हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे आप देखो, जब सबसे पहला इसका टारगेट अगर आप देखो तो ये जो इसका रेजिस्टेंस है, ठीक है, ये रेजिस्टेंस होने वाला है यहाँ पे, ठीक है, ये जो रेजिस्टेंस है वो ये रेजिस्टेंस होने वाला है इस जगह से। तो मेक श्योर करिए कि यहाँ पे आप थोड़ा सा पेशेंस रखेंगे, क्योंकि मार्केट में भी हो सकता है कि यहाँ पे आए और यहाँ पे आने के बाद ये थोड़ा सा डाउनफॉल कर दे, ठीक है। अगर यहाँ पे आके डाउनफॉल करता है तो जो लेवल रहेगा वो इस जगह पे रहेगा, ये जो लेवल रहेगा ये डाउनफॉल करने के लिए लेवल रहेगा। और मार्केट यहाँ पे जब सपोर्ट लेगा, जब सपोर्ट लेगा तो फिर ये निकलेगा अपने हाई की तरफ, यानी कि इस लेवल के पास यहाँ पे मार्केट निकलेगा। जब इस लेवल के पास मार्केट निकलेगा तो आपको यहाँ पे बाइंग बाइंग कर सकते हो, इस जगह पे बाइंग कर सकते हो नो डाउट। अब आपको क्या करना है कि अभी आपको बाइंग नहीं करनी है, मार्केट को एक बार रिटेस्ट कर लेने दीजिए, मार्केट को यहाँ पे एक बार रिटेस्ट कर लेने दीजिए, उसके बाद यहाँ पे फिर बाइंग आपको इस जगह पे बनेगी। उसके बाद जो ये टारगेट रहेगा ये आपका पहला टारगेट रहेगा। अगर मे बी पॉसिबल है कि यहाँ पे मार्केट में कुछ क्राइसिस या फिर कुछ ऐसा सीन हो जाता है कि जिससे मार्केट इस जगह पे सपोर्ट नहीं ले पाता है, ठीक है, मार्केट इस जगह पे सपोर्ट नहीं ले पाता है, तो आपको क्या करना है, आपको सिंपली यहाँ पे क्या करना है कि मार्केट को थोड़ा सा आपको नीचे आने देंगे, ठीक है, थोड़ा सा नीचे आने देंगे, क्योंकि यहाँ पे जो लेवल है, ठीक है, यहाँ पे जो लेवल है, लेवल टूटते ही, ठीक है, लेवल टूटते ही यहाँ पे ये लेवल पे मार्केट आ जाएगा, यानी कि चौरासी चौरासी हज़ार के आसपास मार्केट यहाँ पे देखने को मिलेगा, नो डाउट। अब आपको क्या करना है कि जब मार्केट यहाँ पे सपोर्ट ले लेता है, सपोर्ट लेने के बाद निकलेगा, तब आपको यहाँ पे बाइंग करने को मिलेगा इस जगह के ऊपर, यानी कि नब्बे हज़ार के ऊपर अगर निकलता है मार्केट तब आप यहाँ पे बाइंग कर सकते हो। नब्बे हज़ार से लेकर के चौरानवे हज़ार तक आपको यहाँ पे लेवल देखने को मिलेगा। तो मेक श्योर करिए कि आप ये सारी चीज़ें सीखते रहिए, समझते रहिए। अब आपको ये पता चल गया होगा कि मार्केट क्या करने वाला है। तो आशा करते हैं ये वीडियो आपको समझ में आया है। अगर समझ में आया तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं किसी ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।